नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बात करूंगी एकादशी के व्रत की, जो कि कार्तिक के महीने में आने वाले हैं। दोनों ekadshi vart, दोनों ekadshi vart जो हैं वो मैं उनका वर्णन करूंगी और बताऊंगी कि आपको विवाह के लिए, विवाह के इच्छुक इच्छुक जो युवक युवतियां हैं उनको किस प्रकार करना चाहिए, क्या करना चाहिए, किस तरह से Puja vidhi करनी चाहिए, किस तरह से व्रत का पालन करना चाहिए और किस तरह से व्रत को पूर्ण करें और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए एक दिव्य पाठ भी करें। और दिव्य पाठ ना कर पाएँ तो उसके एवज में क्या करें, ये भी बताऊंगी। video के लास्ट तक जुड़े रहिएगा ताकि आपको सारी जानकारी अच्छी तरह से मिल सके। एक तो मैं सबसे एक, चाहे मेरी मन की इच्छा कह लीजिए, चाहे आ, मेरा एक प्रेशर कह लीजिए, मैं कहूँगी कि ज़रूर बच्चे बच्चियाँ जो विवाह के इच्छुक हैं, जिनकी शादी नहीं हो पा रही है, विवाह में बाधाएं आ रही हैं, रिश्तों में बाधाएं आ रही हैं, जन्म कुंडली के दोष हैं, वास्तु दोष हैं घर के, घर में कोई नेगेटिव एनर्जी है, कुछ भी है चाहे, लेकिन ये व्रत जो दो आ रहे हैं बहुत ही पुण्य फलदायी व्रत हैं, बहुत ही बहुत ही इच्छा कामना पूर्ति के व्रत हैं। तो इस व्रत को दोनों को तो बच्चे बच्चियों को ज़रूर रखना चाहिए, लड़के लड़कियों को अवश्य रखना चाहिए। देखिए, आप हमेशा एकादशी का व्रत रखते हैं चाहे नहीं रखते हैं, लेकिन ये दो व्रत ज़रूर रख लीजिए। कुछ एक व्रत ऐसे होते हैं जो आपको एक कई बार उम्र के अनुसार आप रखते हैं, अपनी कामना पूर्ति के लिए रखते हैं, जन्म कुंडली के विघ्न बाधाओं को दूर करने के लिए रखते हैं, लेकिन कुछ व्रत ऐसे होते हैं जो आप कभी भी किसी भी उम्र में रख सकते हैं मनोकामना पूर्ति के लिए। जैसे अगर कहूँ कि सोमवार के व्रत अविवाहित लड़कियां रखती हैं भोलेनाथ माँ पार्वती का अच्छे घर वर की कामना के लिए, बृहस्पतिवार का व्रत रखती हैं अच्छे विवाह की कामना के लिए, सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए रखती हैं। लेकिन एकादशी या और पूर्णिमा के व्रत ऐसे होते हैं जो आप किसी भी उम्र में कभी भी रखें, चाहे छोटी उम्र में रखें, चाहे बीच वाली उम्र में जाके रखें। बड़ी उम्र में तो लगभग लोग रखते ही रखते हैं क्योंकि मोक्षदायी होती हैं एकादशी, इसलिए बड़ी उम्र में जाके कहते हैं कि एकादशी का व्रत सबको रखना ही चाहिए हर हालत में। जितनी उनकी उम्र से उनको आ, वो कर सकती हैं, उनकी क्षमता है, उतने तक उनको करना चाहिए। यानी कि आपको पैंतालीस साल के बाद एकादशी का व्रत करना शीघ्र शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि आगे आगे वाली जो ज़िंदगी होती है, आगे जो मोक्ष की कामना होती है, भगवान की तरफ ध्यान लगाने की, उसमें ये व्रत बहुत फलदायी होते हैं। और इसके साथ ही लड़के लड़कियां भी इस उम्र में, किसी भी उम्र में व्रत रखें, बहुत फलदायी होते हैं। बात करूंगी कार्तिक के पूर्णिमा, कार्तिक के एकादशी व्रत की। दोनों एकादशी व्रत ज़रूर रखें आप। आप उस दिन सुबह नहा धो के पूजा के लिए तैयार हो जाएं, भगवान की पूजा करें। आ, इसके साथ ही भगवान को पीले फूल और तुलसी दल अवश्य अर्पित करें, ये दो चीज़ें। तीसरा, हल्दी का तिलक विष्णु भगवान को अवश्य लगाएं। अच्छा, एक बात और कहना चाहूँगी, आप इस पूजा को घर में ही करें। घर में ही चौकी पर विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी की चित्र या तस्वीर रख के आप पूजा कर सकते हैं। उनके आगे घी का दीपक जलाएं। और अगर मान लीजिए आपके पास विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी की तस्वीर ना हो तो आप प्रभु श्री राम माता सीता की रख सकते हैं, भगवान श्री कृष्ण माँ राधिका की तस्वीर रख सकते हैं। उसके एवज में विष्णु भगवान के जो स्वरूप हैं उनकी आप तस्वीर रख सकते हैं। विष्णु भगवान इस वक्त सबसे बड़ी बात यह है कि धरती पर जल में निवास कर रहे हैं और कार्तिक के महीने में की गई विनती प्रार्थना उपाय आपके शीघ्र सुने जाते हैं, बहुत जल्द विष्णु भगवान सुनते हैं। विष्णु भगवान के आगे घी का दीपक जलाइए। ये सब पूजा जो है आप सुबह के समय करिए। अच्छा, जो पाठ की मैंने बात करी है कि जो पाठ आपको करना है, उस पाठ को आप दो तरह से कर सकते हैं। भगवान की सुबह जब आप कथा करते हैं या उनकी पूजन करते हैं एकादशी के व्रत का, तो आप उस वक्त भी विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं। विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ के एवज में अगर आपको, आपके पास नहीं है पुस्तक, बुक नहीं है इसकी, कहीं आप नहीं कर पाते हैं विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ, तो बहुत दिव्य पाठ है। <clears throat> हर कामना पूर्ति के लिए, धन, नौकरी, विवाह, शादी, सगाई, हर कामना पूर्ति के लिए है। अगर आप इस ये पाठ आप नहीं कर पाते तो फिर किसी मंत्र का जाप कर लीजिए 108 बार। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नारायणाय नमः, ओम विष्णुवे नमः। एक मंत्र मैंने और आगे स्क्रीन पर दिया है, आप उस मंत्र को भी कम से कम 21 बार जरूर जाप करें। अगर आपको लगता है कि हम इसको पढ़ नहीं पाते हैं, बोल नहीं पाते हैं, तो 21 बार ज़रूर इसका जाप कर लें। और विष्णु सहस्त्र नाम के एवज में ये बता रही हूँ मैं। अब बात करती हूँ कि सुबह की पूजा आपकी हो गई एकादशी के व्रत की, अब शाम की बात करती हूँ। आपने अगर सुबह में विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ या जप या कुछ भी नहीं किया है और पूजा जल्दबाजी में कर ली है, व्रत आपका रखा हुआ है। व्रत में देखिए आप कुछ नहीं खाएंगे, जल फल लेंगे आप, है ना। खाने की कोई ऐसी बहुत सारी चीज़ें जैसे कोई अरारोट के आटे की या सिंघोड़े के आटे की ऐसी चीज़ें बने हुए मत खाइए आप, तली वली चीज़ें मत खाइए, फल खाइए, फल ले लीजिए, जल ले लीजिए, कोई जूस शरबत कुछ ऐसा ले लीजिए, लेकिन तली वली खाने की चीज़ें कम खाइए। इसके साथ ही मैं बात करूँ कि शाम की, शाम को आप माँ तुलसी की पूजा अवश्य करिए एकादशी के दिन व्रत रख के। माँ तुलसी को आप दीपक प्रज्वलित करें उनके आगे। और अगर आप ये चमत्कारी पाठ विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ सुबह तो आपने किया ही, अगर शाम को माँ तुलसी के आगे करते हैं आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ दोनों एकादशी में माँ तुलसी के पास बैठकर करते हैं, तो फिर फिर तो आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपके जीवन में चमत्कार होगा। कुछ ही दिनों में आपके विवाह रिश्ते सगाई की जितनी भी विघ्न बाधाएं हैं, जितनी परेशानियां हैं, सब दूर हो जाएंगी। आपको लगेगा कि जीवन में बदलाव आया है ज़िंदगी में एक, और कुछ पॉजिटिव, सब कुछ हमारे आसपास पॉजिटिव होने लगा है। आपको बिल्कुल महसूस होगा इस बात का। मान के चले आप मेरी बात को, इसको इसको छोटी मोटी बात ना समझें आप, ऐसी वैसी ना समझें कि यूं ही है। तुलसी माँ के सामने विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, विष्णु भगवान का जप करें। विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी दोनों ही प्रसन्न होते हैं, आपकी मनोकामना हर हालत में पूरी होती है। ये थे एकादशी के दोनों मंत्र, आपने देख लिया स्क्रीन पर जो आया था वो मंत्र भी आप जप कर सकते हैं इक्कीस बार और आपकी शीघ्र मनोकामना पूर्ण होगी। एकादशी के दोनों व्रत अवश्य रखें आप। अगर video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह के video लगातार मिलते रहें। और मैं मिलती हूँ किसी अगले video में। ओम विष्णु नमः। कमेंट बॉक्स में अवश्य।